Hi everyone, welcome to my channel. So मैं ये मान के चल रहा हूँ कि ये वीडियो जेईई, नीट ऐसे स्टूडेंट्स देख रहे हैं जो कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं। ये वीडियो का बनाने का मेरा मेन मोटिव ये था कि जैसे लॉकडाउन के कारण हमारे एग्ज़ाम्स की date day by day increase होती जा रही है, डे बाय डे पोस्टपोन होते जा रहे हैं हमारे एग्ज़ाम्स, तो उसके कारण हमारे दिमाग में इतने सारे क्वेश्चंस घूम रहे हैं जो कहीं ना कहीं हमारे गोल को अचीव करने में हमको डिस्ट्रैक्ट कर रहे हैं, जो हमको मोटिवेट रहने से रोक रहे हैं। मैं ये video JEE and NEET aspirants के पॉइंट ऑफ व्यू से बना रहा हूँ, पर इस वीडियो को बनाने का जो मेरा मेन मोटिव है वो अप्लाई होता है हर स्टूडेंट पर जो कोई ना कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहा है, चाहे वो JEE, NEET, class tenth, eleven, twelfth students हो या फिर कोई हायर स्टडीज़ एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहा हो वाला स्टूडेंट हो। ओके, सो ये हर स्टूडेंट पर अप्लाई होता है। मैं एक कॉलेज स्टूडेंट हूँ, मुझ पर भी अप्लाई होता है क्योंकि मेरे एग्ज़ाम्स के अभी डेट डिसाइड नहीं है। सो, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो मुझको मेरे गोल को अचीव करने में डिस्ट्रैक्ट कर रहे हैं, लाइक मेरा एग्ज़ाम कब होगा, ओके, एग्ज़ाम का डिफ़िकल्टी लेवल क्या होगा, कट ऑफ क्या होगा, अभी इस समय हमको कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जिनको पढ़ना चाहिए, हमको स्ट्रॉन्ग टॉपिक्स का रिवीजन करना चाहिए क्या, हमको जो हमने टॉपिक्स कभी उनको अच्छी तरह किया नहीं उनको हमको दोबारा से पढ़ना चाहिए कि हमारे पास इतना वक्त है कि हम उन टॉपिक्स को कंप्लीट कर पाएंगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को हमको कब सॉल्व करना है, अगर हम वीक टॉपिक्स पर ध्यान देंगे तो हम स्ट्रॉन्ग टॉपिक्स को कब रिवाइज़ करेंगे। सो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, ये आप अकेले नहीं, ऐसे हर स्टूडेंट है उनके दिमाग में कहीं ना कहीं कभी ना कभी ये क्वेश्चंस घूमते हैं। सो, ऐसे सारे क्वेश्चंस को आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सो, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप में से अधिकतम लोग बहुत सारे ऐसे भी हैं जो कुछ ऐसी अदर एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हुए हैं जो आपके डायरेक्ट इम्पैक्ट देगा आपके जेईई मेंस रिजल्ट पर। ऐसी एक्टिविटीज़, कुछ अदर एक्टिविटीज़ जो कि इस समय आपके लिए एक टाइम वेस्ट है। जब आपके स्कूल कॉलेजेस कोचिंग खुली थी लॉकडाउन के पहले, तब आप उसके बावजूद भी टू टू थ्री आवर्स अपने सेल्फ स्टडी के लिए निकाल लेते थे। पर क्या आप अभी जब स्कूल्स कॉलेजेस बंद हैं तो क्या आप फाइव टू सिक्स आवर्स या सिक्स टू सेवन आवर्स अपने सेल्फ स्टडी के लिए निकाल पा रहे हैं? सो, ऐसी बहुत सारी एक्टिविटीज़ हैं like games, involvement in games, watch web series, movies देखना। सो ये सारी अदर एक्टिविटीज़ कहीं ना कहीं आपके स्टडी के ऊपर गलत इम्पैक्ट डाल रही हैं। सो लॉकडाउन का पीरियड ऐसा है, ये सिर्फ आपको 2020 स्टूडेंट्स को ही एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी मिली है जहाँ पर आपकी जेईई मेंस की डेट एक्सटेंड होती जा रही है एंड आपको टाइम ही टाइम मिल रहा है। सो, ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, इसको एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी की तरह देखें, ना कि एक ऐसा टाइम जहाँ पर आपको लग रहा है कि अभी तो एग्ज़ाम कब होगा। ओके, सो अदर एक्टिविटीज़ में आप अपना टाइम इन्वॉल्वमेंट कम करें एंड सेल्फ स्टडी में ज़्यादा दें। अब कुछ प्रॉब्लम्स जो हमने शुरू में डिस्कस की थी उनके सॉल्यूशंस के बात कर लेते हैं। जेईई एग्ज़ाम या कोई भी एग्ज़ाम की डेट अपन डिसाइड नहीं कर सकते, डिसाइड होगी तो अभी करीबन आपके पास वन मंथ है जिसमें आप मेहनत कर सकते हैं, अपना रिज़ल्ट बेटर बना सकते हैं। ओके, कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं तो आप अपने टाइम को डिवाइड कर सकते हैं थ्री पार्ट्स या फोर पार्ट्स में, जिसमें लेट सपोज़ आपने शुरू के टेन डेज़ में अपने वीक टॉपिक्स को, जो आपको ऐसा लग रहा है कि जिस टॉपिक्स को मैं दो बार या एक बार पढ़ लूँगा तो मेरे स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे, प्रैक्टिस कर लूँगा तो स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे, तो उन टॉपिक्स पे आपको प्रैक्टिस कर लेनी चाहिए, उन टॉपिक्स को एक बार पढ़ लेना चाहिए। देन मिड जो टाइम होगा आपका, बीच का जो टाइम होगा आफ्टर टेन या फिफ्टीन डेज़, उसमें आप अपने स्ट्रॉन्ग टॉपिक्स को रिवाइज़ करें। पूरा एक बार आपने जो अपना सेल्फ नोट्स या फिर कोचिंग के नोट्स बनाए हैं उसको एक बार पूरा ब्रीफली रिवाइज़ करें ताकि आपके स्ट्रॉन्ग टॉपिक्स रिवीजन हो जाएगा। देन उसके बाद आपके पास जितना टाइम बचेगा आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं, जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा। बात करते हैं कौन से एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन करनी चाहिए इस समय। So JEE and BITSAT, let suppose ये टू एग्ज़ाम्स लेते हैं हम। सो सबसे पहले बेसिक लेवल से हर कोई टॉपिक को स्टार्ट करना होता है। ओके, बेसिक लेवल से जब आप स्टार्ट करेंगे तो उसको बिटसेट के लेवल तक आप पढ़ेंगे, फिर बिटसेट के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे सेम टॉपिक के। देन उसके बाद अगर आपको एडवांस लेवल करना है तो आप जेईई मेंस एंड एडवांस के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। सो, इस पैटर्न पे अगर आप चलेंगे तो आपका बिटसेट के लिए भी प्रिपरेशन हो रहा है, जेईई मेंस एडवांस के लिए भी प्रिपरेशन हो रहा है। सिमिलरली आप इसको हर टॉपिक पर अप्लाई कर सकते हैं। बात करते हैं केमिस्ट्री। केमिस्ट्री में आप इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में जितना एन सी ई आर टी पढ़ सकते हैं उतना एन सी ई आर टी पढ़िए। आप 2019 के क्वेश्चंस देख लीजिए, 2020 जनवरी सेशन के क्वेश्चंस देख लीजिए। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का मैक्सिमम पार्ट एन सी ई आर टी से आता है। अगर आपने एन सी ई आर टी को इन दिनों में बहुत अच्छी तरह थॉरोली रिवाइज़ कर लिया तो आई एम श्योर आप इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में 90 टू 95 परसेंटाइल क्वेश्चंस के आंसर सही करेक्ट करेंगे एंड उसमें नंबर भी अचीव करेंगे। सो, अगर आप इस पैटर्न पे चलेंगे तो आई एम श्योर आपके मार्क्स कई परसेंटाइल तक इंक्रीज़ हो जाएंगे। इस समय अधिकतम बच्चे अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं। आपके पास ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है जहाँ पर आप जो टॉप टेन स्टूडेंट्स थे, टॉप टेन परसेंट स्टूडेंट थे, उस कैटेगरी में आप पहुंच सकते हैं इस समय अगर आपने मेहनत कर ली, इस समय अगर आपने उन बच्चों को जो अभी भी मेहनत कर रहे हैं, ऐसे टेन परसेंट बच्चे अगर आप भी उनके साथ मिल जाएं, आप भी अब मेहनत स्टार्ट करते हैं, अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं, अदर एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्वमेंट कम करते हैं, सो आप भी टॉप टेन परसेंटाइल कैटेगरी में आ जाएंगे। ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। ये आपके लिए जेईई मेंस एडवांस के मार्क्स को इंक्रीज़ कर सकते हैं आप। इस समय आपको वो टॉपिक्स भी उठाने चाहिए जिनका weightage JEE mains, JEE advance, BITSAT में ज़्यादा है, एंड वो सिंपल टॉपिक्स हैं लाइक एरर एंड मेजरमेंट अगर आपने कर लिया, आपने स्टैटिस्टिक्स कर लिया, मैथमेटिकल रीजनिंग कर लिया, सो ऐसे कुछ टॉपिक्स हैं, फाइव टू सिक्स चैप्टर्स हैं जिसमें डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, एक से दो क्वेश्चंस उसमें आते हैं, वो भी आप कर सकते हैं। ये आपके परसेंटाइल को इंक्रीज़ कर सकता है। एंड यही सारे टिप्स हैं जो आपको फॉलो करने चाहिए। ये लॉकडाउन का पीरियड आपको एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी की तरह समझना चाहिए जिसमें आप ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत कर सकते हैं। ओके, सो इसी के साथ हमारी वीडियो को कंप्लीट करते हैं। अगर अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। एंड ये जो टिप्स हैं उसको आज से ही फॉलो कीजिए। आप अपने जेईई मेंस कोई भी एग्ज़ाम में बहुत अच्छा स्कोर करेंगे। तो चलिए वीडियो को एंड करते हैं।